om shanti. आज दिनांक 4 august 2022, प्रातः murli बाप दादा मधुबन। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हें बाप समान रूप बसंत बनना है। ज्ञान योग को धारण कर फिर आसामी देखकर दान करना है। मीठे बच्चे, तुम्हें बाप समान रूप बसंत बनना है। ज्ञान योग को धारण कर फिर आसामी देखकर दान देना है। बाबा हम बच्चों को सदा श्रीमत देते कि बाप समान बनो और बाप समान बनकर औरों को आप समान बनाओ, तो हमारा पिता परमात्मा रूप बसंत है। वह ज्ञान का सागर शिव पिता परमात्मा ब्रह्मा द्वारा एडॉप्ट कर हम बच्चों के ऊपर ज्ञान बरसात करते हैं। तो बाबा कहते उसको धारण करो, रूप बसंत बनो, योग में रहो। जितना जितना योग में रहोगे, धारण करोगे, बाप समान रूप बसंत बनते जाओगे। और जितना जितना रूप बसंत बनोगे उतना उतना औरों को आप समान बना सकोगे। पर बाबा सदा यही श्रीमत देते कि टाइम वेस्ट नहीं करो। shiv baba के जो पुजारी हों, देवताओं के पुजारी हों, उन्हें जाकर ज्ञान का दान दो, क्योंकि तुम्हारा समय मोस्ट वैल्यूएबल है। तुम बच्चों को बाप समान बनने का पुरुषार्थ करना है, बाप की याद में रहकर पावन बनना है। प्रश्न किया बाबा ने, कौन सी रस्म द्वापर से चली आती है, लेकिन संगम पर बाप उस रस्म को बंद करवा देते हैं। कौन सी रस्म द्वापर से चली आती है, लेकिन संगम पर बाप उस रस्म को बंद करा देते हैं। उत्तर में बाबा कहते, द्वापर से पांव पड़ने की रस्म चली आती है। बाबा कहते, यहाँ तुम्हें किसी को भी पांव पड़ने की दरकार नहीं है। मैं तो अभोक्ता हूँ, अकर्ता हूँ, असोचता हूँ। तुम बच्चे तो बाप से भी बड़े हो, क्योंकि बच्चा बाप की पूरी जायदाद का मालिक होता है। तो मालिकों को मैं बाप नमस्कार करता हूँ। तुम्हें पांव पड़ने की जरूरत नहीं है। हाँ, छोटे बड़ों का रिगार्ड तो रखना ही पड़ता है।
अर्थात बाबा हम बच्चों को द्वापर से, भक्ति मार्ग से जो अंधकार, अंधियारा चला आता है, उस अंधकार से उन रीति रिवाजों रस्मों से मुक्त कराने के लिए आते हैं। तो बाबा ऐसी ही एक रस्म पांव पड़ने की अभी संगम पर बंद करा देते हैं, क्योंकि बाबा कहते मैं तो अभोक्ता हूं, असोचता हूं, तुम मेरे पैर नहीं पड़ो, क्योंकि तुम जब बच्चे बनते हो तो सारी प्रॉपर्टी के वारिस बन जाते हो, और वारिस अर्थात मालिक, तो मालिक को नमस्ते किया जाता है, ना कि मालिक किसी के पैर पड़ता है। पर बड़ों को रिगार्ड देना जरूरी है। बच्चों को बाबा सदा श्रीमत देते कि मुझसे मिलने आओ तो याद करके मिलने आओ, याद में रहकर shiv baba की गोद लेना है। गीत सुनाया बाबा ने, जो पिया के साथ है उसके लिए ज्ञान की बरसात है। ओम शांति। बरसात तो हर वर्ष पड़ती है, यह है पानी की बरसात और यह है ज्ञान की बरसात। बाबा कहते वह है पानी की बरसात और यह है ज्ञान की बरसात जो कल्प कल्प होती है। यह है पतित दुनिया नरक, इसे विषय सागर भी कहा जाता है। जिस विष अर्थात काम अग्नि से भारत काला हो गया है, बाप कहते हैं मैं ज्ञान सागर ज्ञान वर्षा से गोरा बनाता हूं। इस रावण राज्य में सब काले हो गए हैं, सबको फिर पवित्र बना देता हूं। मूल वतन में कोई पवित्र आत्मा नहीं रहती, सतयुग में भी कोई पतित नहीं रहते। अभी यह है पतित दुनिया, तो सबके ऊपर ज्ञान वर्षा चाहिए। ज्ञान वर्षा से ही फिर सारी दुनिया पवित्र बन जाती है। दुनिया यह नहीं जानती कि यह कोई काले पतित। बाबा कहते दुनिया यह नहीं जानती कि हम काले पतित बन गए हैं। सतयुग में कोई पतित होता नहीं, सारी दुनिया ही पवित्र है। यहाँ पतित का नाम निशान नहीं रहता। इसलिए विष्णु को क्षीर सागर में दिखाते हैं।
उसका अर्थ भी मनुष्य नहीं जानते। तुम समझते हो विष्णु के दो रूप, यह लक्ष्मी नारायण ही है। कहते हैं वहां घी की नदियां बहती हैं, तो जरूर क्षीर सागर चाहिए। मनुष्य तो विष्णु भगवान कह देते हैं, तुम विष्णु को भगवान नहीं कह सकते। विष्णु देवताय नमः, ब्रह्मा देवताय नमः कहते हैं। विष्णु को भगवान नमः नहीं कहेंगे। शिव परमात्माय नमः सौंपता है। अभी तुमको रोशनी मिली है। ऊंच ते ऊंच श्री श्री 108 रुद्रमाला कहा जाता है। ऊपर में है फूल, फिर मेरुदाना युगल कहा जाता है लक्ष्मी नारायण को। ब्रह्मा सरस्वती को युगल नहीं कहा जाता। यह माला शुद्ध है ना? मेरु फिर लक्ष्मी नारायण को कहा जाता है। पवित्र मार्ग है ना? विष्णु अर्थात लक्ष्मी नारायण की डिनेस्टी सिर्फ लक्ष्मी नारायण कहते हैं, परंतु उन्हों की संतान भी तो होंगे ना? यह किसको पता नहीं। अभी तुम बच्चे विषय सागर से निकलते हो, उनको काली दाह भी कहा जाता है। सतयुग में तो कुछ होता नहीं। नाक पर डांस की, यह किया, यह सब दंत कथाएं हैं। ब्लाइंड फेथ से गुड़ियों की पूजा करते रहते हैं। बहुत देवियों की मूर्तियां बनाते हैं, लाखों करोड़ों रुपया खर्च करते हैं, देवी देवताओं को सिंगारते हैं। कोई तो सच्चे सोने के जेवर आदि पहनाते हैं, क्योंकि ब्राह्मणों को दान करना होता है। ब्राह्मण जो पूजा कराते हैं बहुत खर्चा कराते हैं, धूमधाम से देवियों की झांकी निकालते हैं, देवियों को क्रिएट कर, पालना कर, फिर उनका श्रृंगार कर डुबो देते हैं। इसको कहा जाता है गुड़ियों की पूजा। भाषण में तुम समझा सकते हो कैसे यह अंधश्रद्धा की पूजा है। गणेश भी बहुत अच्छा करके बनाते हैं। अब सूंड वाले तो कोई मनुष्य होते नहीं, कितने चित्र बनाते हैं, पैसा खर्च करते हैं।
बाप बच्चों को समझाते हैं, तुमको हम कितना साहूकार, एकदम विश्व का मालिक बनाते हैं। यह आत्माओं को परमात्मा बैठ समझाते हैं। यह भी जानते हैं जिन्होंने कल्प पहले पढ़ा है और श्रीमत पर चले हैं, वही चलेंगे। नहीं पढ़ेंगे, घूमेंगे फिरेंगे तो होंगे खराब, ऊंच पद पा नहीं सकेंगे। अभी तुम बच्चों को अविनाशी ज्ञान रत्नों से कितना साहूकार बना रहे हैं। वे लोग तो शिव और शंकर का अर्थ नहीं जानते। शंकर के आगे जाकर कहते हैं झोली भर दे, परंतु शंकर तो झोली भरते नहीं हैं। अभी तुम बच्चों को बाप अविनाशी ज्ञान रत्न देते हैं, वह धारण करने हैं। एक एक रत्न लाखों रुपए का है, तो अच्छी रीति धारण कर और धारण कराना है, दान करना पड़े। बाबा ने समझाया है, दान भी आसामी देखकर करो। जिनको सुनने की ही दिल नहीं, उनके पिछाड़ी टाइम वेस्ट मत करो। शिव के पुजारी हों या देवताओं के पुजारी हों, ऐसे ऐसे को कोशिश करके दान देना है, तो तुम्हारा टाइम वेस्ट ना जाए। तुम हर एक को रूप बसंत भी बनना है ना। जैसे बाबा रूप बसंत है, उनका रूप ज्योतिर्लिंग नहीं, स्टार मिसल है। परम पिता परम आत्मा परम धाम में रहने वाला है। परम धाम परे से परे है ना। आत्माओं को तो परमात्मा नहीं कहेंगे, वह परम आत्मा है। यहाँ जो दुखी आत्माएं हैं वह परम पिता को बुलाती हैं, उनको सुप्रीम आत्मा कहेंगे। वह बिंदी मिसल है, ऐसे नहीं कि उनका कोई नाम रूप है ही नहीं। ज्ञान सागर है, पतित पावन है, दुनिया तो नहीं जानती है। पूछो परम पिता परमात्मा कहाँ है, कहेंगे सर्वव्यापी है। अरे तुम उन्हें पतित पावन कहते हो तो पावन कैसे बनाएंगे? कुछ भी समझते नहीं है। इनको अंधेर नगरी कहा जाता है। तुमको तो बाबा ने हर बात से छुड़ा दिया है। बाप अभोक्ता, अकर्ता और असोचता है, कभी भी पांव पर गिरने नहीं देते हैं।
परंतु द्वापर से यह रस्म चली आई है। छोटे बड़े का रिगार्ड रखते हैं। वास्तव में बच्चा वारिस बनता है बाप की प्रॉपर्टी का। बाप कहते यह मालिक है हमारी जायदाद के। मालिक को नमस्ते करते हैं। भल मालिक बाप है, परंतु सच्चा मालिक तो बच्चा बन गया सारी प्रॉपर्टी का। तो तुमको ऐसा थोड़े ही कहेंगे पांव पड़ो, यह करो, नहीं। बच्चे मिलने आते हैं तो बाबा कहते हैं shiv baba को याद करके मिलने आना। आत्मा कहती है हम shiv baba की गोद लेता हूं। मनुष्य इन बातों में मूंझते हैं। shiv baba इस ब्रह्मा द्वारा बच्चों को एडॉप्ट करते हैं तो यह माँ हो गई ना। तुम समझते हो हम माँ बाप से मिलने आए हैं, याद shiv baba को ही करना है। तो यह फर्स्ट माँ हो गई। वर्षा तुमको shiv baba से मिलता है, यह भी उनको याद में रहता है। बाप जो समझाते हैं उसको धारण करना है, रूप बसंत बनना है। योग में रहेंगे, ज्ञान धारण करेंगे और कराएंगे तो मेरे समान रूप बसंत बन जाएंगे, फिर मेरे साथ चल पड़ेंगे। बाबा कहते अभी तुम्हारी बुद्धि में ज्ञान है, फिर जब स्वर्ग में आएंगे तो ज्ञान पूरा हो जाएगा, फिर प्रारब्ध शुरू हो जाएगी, फिर नॉलेज का पार्ट पूरा हो जाएगा। यह है बड़ी गुप्त बातें, कोई मुश्किल समझते हैं। बुढ़ियों को भी बाप समझाते हैं कि एक को ही याद करो, दूसरा ना कोई। तो बाप के पास जाकर फिर कृष्णपुरी में चली जाएंगी। यह है कंसपुरी। ऐसे नहीं कि कृष्णपुरी में कंस भी था। यह सब दंत कथाएं हैं। कृष्ण की मां को आठ बच्चे दिखाते हैं, यह तो ग्लानि हो गई। कृष्ण को टोकरी में डाल जमुना पार ले गए, फिर जमुना नीचे चली गई। वहां तो यह बातें होती नहीं। अभी तुम बच्चों को रोशनी मिली है। बाप कहते हैं आगे जो कुछ सुना है वह भूल जाओ। बाप कहते हैं इन यज्ञ तप आदि करने से मेरे में मेरे से कोई मिल नहीं सकते। आत्मा तमो प्रधान बनने से उनके पंख टूट जाते हैं। अभी इस सारी दुनिया को आग लगनी है।
होलिका बनाते हैं तो आग में कोकी पकाते हैं। यह बात है आत्मा और शरीर की। सबके शरीर जल जाते हैं, बाकी आत्मा अमर बन जाती है। अभी तुम बच्चे समझ सकते हो, सतयुग में इतने मनुष्य, इतने धर्म होते नहीं, सिर्फ एक ही आदि सनातन देवी देवता धर्म है। भारत ही सबसे बड़े ते बड़ा तीर्थ स्थान है। काशी में बहुत जाकर बैठते थे, समझते हैं अभी बस काशी वास करेंगे, जहां शिव है वहां ही हम शरीर छोड़ेंगे। बहुत साधु लोग जाकर वहां बैठते हैं, सारा दिन यही गीत गाते रहते हैं, जय विश्वनाथ गंगा, जय विश्वनाथ गंगा। जब शिव के द्वारा पानी की गंगा निकली, बाबा कहते अब शिव के द्वारा तो पानी की गंगा निकल नहीं सकती। शिव के दर पर मरना पसंद करते हैं। अभी तो तुम प्रैक्टिकल में दर पर हो, कहाँ भी हो, परंतु shiv baba को याद करते रहो। जानते हो shiv baba हमारा बाप है, हम उनको याद करते करते उनके पास चले जाएंगे। तो shiv baba पर इतना लव होना चाहिए ना। उनको कोई अपना बाप नहीं, टीचर नहीं, और सबको है ही। बाबा कहते shiv baba को कोई बाप नहीं, कोई टीचर नहीं, और सबको बाप टीचर हैं। ब्रह्मा विष्णु शंकर का भी रचयिता यह ही बाप है। रचना से रचना को भल फिर कोई भी हो वर्षा मिल नहीं सकता। वर्षा हमेशा बच्चों को बाप से मिलता है। तुम बच्चे जानते हो हम ज्ञान सागर बाप के पास आए हैं। बाप अभी ज्ञान की वर्षा बरसाते हैं। तुम अभी पावन बन रहे हो, बाकी तो सब अपना अपना हिसाब चुकतू कर अपने अपने धाम चले जाएंगे। मूल वतन में आत्माओं का झाड़ है, यहाँ भी साकारी झाड़ है। वहाँ है रुद्रमाला, यहाँ है विष्णु की माला। फिर छोटी छोटी बिरादरियां निकलती जाती हैं। बिरादरियां निकलते निकलते झाड़ बड़ा हो जाता है। अभी फिर सबको वापस घर जाना है। फिर देवी देवता धर्म को राज्य करना है।
अभी तुम मनुष्य से देवता विश्व का मालिक बन रहे हो तो बहुत खुशी होनी चाहिए कि भगवान हमको पढ़ाते हैं, राजयोग और ज्ञान से राजाओं का राजा बनाते हैं, नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनाते हैं। सूर्यवंशी फिर चंद्रवंशी में भी आएंगे। बाबा रोज समझाते, रोशनी देते रहते हैं। तुम बादल, तुम बादल सागर के पास आते हो। बाबा कहते तुम बादल सागर के पास आते हो भरने के लिए, भर कर फिर जाकर बरसना है। भरेंगे नहीं तो राजाई पद नहीं पाएंगे, प्रजा में चले जाएंगे। कोशिश कर जितना हो सके बाप को याद करना है। यहाँ तो कोई किसको कोई किसको याद करते रहते हैं, अतः नाम है। बाप आकर कहते हैं वंदे मातरम, दिखाते भी हैं द्रौपदी के चरण दबाए। बाबा के पास बुढ़ियां आती हैं तो बाबा उन्हों को कहते हैं बच्ची थक गई हो। बाबा पूछते बच्ची थक गई हो, अब बाकी थोड़े रोज हैं, तुम घर बैठे shiv baba को और वर्षे को याद करो। जितना याद करेंगे उतना विकर्माजीत बनेंगे। आप समान औरों की, बाबा कहते आप समान औरों को नहीं बनाएंगे तो प्रजा कैसे बनेगी। बहुत मेहनत करनी है, धारणा कर फिर औरों को भी आप समान बनाना है। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते पहली पॉइंट, हर बात में अपना समय सफल करना है। दान भी आसामी अर्थात पात्र देखकर देना है। जो सुनना नहीं चाहते हैं उसके पीछे टाइम वेस्ट नहीं करना है। बाप के और देवताओं के भक्तों को ज्ञान देना है। हर बात में अपना समय सफल करना है। दान भी आसामी अर्थात पात्र देखकर करना है। जो सुनना नहीं चाहते हैं उनके पीछे टाइम वेस्ट नहीं करना है। बाप के और देवताओं के भक्तों को ज्ञान देना है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते, अविनाशी ज्ञान रत्नों को धारण कर साहूकार बनना है। पढ़ाई जरूर पढ़नी है। एक एक रत्न लाखों रुपयों का है, इसलिए इसे धारण करना और कराना है। अविनाशी ज्ञान रत्नों को धारण कर साहूकार बनना है। पढ़ाई जरूर पढ़नी है। एक एक रत्न लाखों रुपयों का है, इसलिए इसे धारण करना और कराना है। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते, हर कर्म में बाप का साथ साथी रूप में अनुभव करने वाले सिद्धि स्वरूप भव। हर कर्म में बाप का साथ साथी रूप में अनुभव करने वाले सिद्धि स्वरूप भव। डिटेल में बाबा कहते, सबसे सहज और निरंतर याद का साधन है सदा बाप के साथ का अनुभव हो। साथ की अनुभूति याद करने की मेहनत से छुड़ा देती है। जब साथ है तो याद रहेगी ही, लेकिन ऐसा साथ नहीं कि सिर्फ साथ में बैठा है, लेकिन साथी अर्थात मददगार है। साथ वाला कभी भूल भी सकता है, लेकिन साथी नहीं भूलता। तो हर कर्म में बाप ऐसा साथी है जो मुश्किल को भी सहज करने वाला है। ऐसे साथी के साथ का सदा अनुभव होता रहे तो सिद्धि स्वरूप बन जाएंगे। स्लोगन में बाबा कहते, विशेष आत्मा बनना है तो विशेषता को ही देखो और विशेषता का ही वर्णन करो। विशेष आत्मा बनना है तो विशेषता को ही देखो और विशेषता का ही वर्णन करो। आज बाबा ने मातेश्वरी जगदम्बा सरस्वती जी के अनमोल महावाक्य रखे, जिसमें मातेश्वरी जी कहती, हम जो भी कुछ नज़र से देखते हैं, जानते हैं, अब कलयुग की अंत है और सतयुगी देवीय दुनिया की स्थापना हो रही है। हमारी नज़रों में यह कलयुगी दुनिया खत्म हुई पड़ी है। जैसे गीता में भगवान के महावाक्य हैं, बच्चे यह जो गुरु गोसाई आदि देखते हो यह सब मरे पड़े हैं।
वैसे हम समझते हैं इतने सारे जो मनुष्य संप्रदाय हैं वो सब आयरन एज्ड तक पहुंच चुके हैं, तब ही परमात्मा के महावाक्य हैं, मैं इस आसुरी दुनिया का विनाश कर देवीय सृष्टि की स्थापना करता हूं। तभी हम कह सकते हैं कि सब मरे पड़े हैं, तो अपना इस दुनिया से कोई कनेक्शन नहीं है। कहते हैं पुरानी दुनिया ना जीती देखो, नई दुनिया के लिए सप्ताह कोर्स करो, क्योंकि नई दुनिया की स्थापना होगी, अर्थात जीते रहेंगे तो अपने लिए यह दुनिया है ही नहीं। भल मनुष्य समझते हैं हम अच्छे कर्म करेंगे, दान पुण्य करेंगे तो फिर से आकर इस दुनिया में भोगेंगे। लेकिन यह जो हम जान चुके हैं कि यह दुनिया अब खत्म होने वाली है, तो इस विनाशी दुनिया की प्रारब्ध ही विनाशी है, वो जन्म जन्मांतर नहीं चलेगी। अब देखो हमारी नज़र और दुनिया की नज़र में कितना फ़र्क है। अब यह निश्चय भी तब बैठता है जब यह निश्चय हो कि हमें पढ़ाने वाला कौन है। अच्छा, ये थे बाबा के और मम्मा के महावाक्य 4 august 2022 के। ओम शांति।